Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम एक नई सीरीज को कंटिन्यू करने जा रहे हैं जिसका नाम है dragon God. तो चैप्टर नंबर वन की स्टार्टिंग होती है, हमें planet टियांडियाओ का सीन दिखाई देता है, वेल आउटर Space का। वहाँ पे हमें डाउलो यूनियन रिसर्च सेंटर दिखाई देता है, टियांडाओ ब्रांच का। वहाँ पे कंप्यूटर बोल रहा होता है कि एक्सपेरिमेंट डीआइसिंग स्टार्ट हो रही है, धीरे धीरे टेम्परेचर रेज कर रहा है और आइस को मेल्ट किया जा रहा है, हाई डेंसिटी न्यूट्रिएंट्स को डाला जा रहा है, साउल गाइडिंग एनर्जी को ऐड किया जा रहा है, जो आइस है वो मेल्ट हो गई है, सैंपल अब फ्री है। तो साइंटिस्ट होते हैं बोलते हैं अच्छा है, रिपेयर हार्मोन्स को इंजेक्ट करो जल्दी से। फिर ऐसे जो बाकी होते हैं बोलते हैं ठीक है इंजेक्ट कर रहे हैं अब। तभी मैसेज आता है कंप्यूटर का कि इमरजेंसी रिपोर्ट है, जो हमारी गोल्ड टिप नीडल है वो अनेबल है, मतलब पियर्स नहीं कर पा रही एक्सपेरिमेंट की स्किन में। साइंटिस्ट बोलते हैं क्या ये कैसे पॉसिबल है, जल्दी और ज्यादा साउल गाइडिंग एनर्जी को यूज करो और फोर्सफुली रिवाइव करो अब उसे। फिर ऐसे जो कंप्यूटर होता है वो साउल गाइडिंग एनर्जी को डाल रहा होता है और तो एक बोल रहा होता है कि प्रोफेसर ये बड़े ज्यादा जल्दी न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर रही है लिक्विड से। तो साइंटिस्ट बोलते हैं कि जल्दी दूसरा बैच तैयार करो और और ज्यादा साउल गाइडिंग एनर्जी को डालो, ऐसे डालते रहो और जितनी ज्यादा साउल गाइडिंग एनर्जी डाल सको उतनी, रुको मत। प्रोफेसर बोलते हैं इसका हार्ट बीट कर रहा है। दूसरा इंसान बोलता है हाँ इसके जो वाइटल्स है वो भी स्टेबलाइज हो रहे हैं। वो एक वेल लड़की होती है, वो अपनी आईज को ओपन कर लेती है। प्रोफेसर बोलते हैं जल्दी एयर को ऐड करो, ऑक्सीजन को ऐड करो। वो अपनी आईज को ओपन करती है और बोलती है मैं कौन हूँ, मैं कहाँ पे हूँ। फिर हमें मदर planet दिखा देता है, planet डुओलाओ का सीन। वहाँ पे ऐसे हमें बीच का सीन दिखा देता है, एक लड़की होती है वो बोल रही होती है हंसते हुए कि मैंने एक और क्रैब को पकड़ लिया है, ये तो बड़ा ग्रेट हार्वेस्ट है, जो ओशन है वो तो सच्ची मुच्ची बेस्ट है। फिर वो हैरान होती है बोलती है वो क्या है। वो आगे की तरफ देख रही होती है, वेल आगे एक इंसान लड़का ऐसे पड़ा होता है, वो डर जाती है और चिल्लाती है जोर से, बोलती है क्या ये कॉप्स है। फिर वो ऐसे भाग रही होती है, सोच रही होती है क्या मैं क्यों डर रही हूँ इस चीज से, मैं एक ग्रैंड मास्टर हूँ, चाहे वो एक इविल स्पिरिट ही क्यों ना हो सी, मैं उसे डिस्पेल कर सकती हूँ। फिर वो आगे की तरफ अपने हाथों करती है और एनर्जी क्रिएट कर लेती है। वो बोलती है होली लाइट शाइन। वो जो लाइट होती है उसकी एनर्जी की वो नीचे फॉल कर रही होती है उस इंसान की तरफ। वो सोच रही थी क्या कुछ नहीं हुआ, ऐसा लग रहा है कि ये सिर्फ कोप्स ही है, मैं इतनी ज्यादा अनलकी क्यों हूँ, चलो मैं पुलिस को फोन करती हूँ। फिर वो जो इंसान होता है जो बीच पे होता है वो उठ जाता है। वो लड़की डरती है और भाग जाती है, बोलती है क्या ज़ोंबी, वो पत्थर के पीछे छुपी होती है और कांप रही होती है। वो उस इंसान की तरफ देख रही होती है, वो इंसान खड़ा हो जाता है। फिर वो लड़की ब्लश करती है, वेल कपड़े नहीं डाले हैं। फिर वो अपने छुपाने की कोशिश कर रही होती है अपने मुंह को, आंखों को, क्या ही छुपा रही है। वेल वो लड़का बोल रहा होता है ये कहाँ पे है, मैं मैं कौन हूँ। तभी हमें नॉर्थ पोल दिखाई देता है planet डुओलाओ का। वहाँ पे कोई बोल रहा होता है कि हमने सोर्स ऑफ लाइफ सिग्नेचर को फाउंड किया है, हाफ मीटर की डायमीटर है उसकी और थर्टी सेंटीमीटर की विड्थ है, ये एक ओवल शेप में है, कोई भी साइन नहीं है डेंजर के। वो सबने सक्सेसफुली रिट्रीव कर ली है। वेल उन्होंने एक egg फाइंड किया होता है। वो बोल रहे होते हैं इसकी अपीयरेंस तो एक egg की तरह है। तो एक जो मेल होता है इंसान वो बोल रहा होता है कि ये देखने से तो egg ही लग रहा है और किसी एंशिएंट स्पिरिचुअल बीस्ट ने छोड़ा हुआ है, हमने मेरे को लगता है कि एक बहुत बड़ा जैकपॉट को हिट किया है। वेल वो लांजाया होता है जो हेड रिसर्चर है डाउलियो यूनियन रिसर्च सेंटर का, टियांडाओ ब्रांच का, और साथ में एंशिएंट Spirit Beast रिसर्चर है। उसी के साथ नानचैंग होती है जो भी वो भी एंशिएंट Spirit Beast रिसर्चर ही होती है। लांजा बोलता है कि ऐसा लग रहा है देखने से कि जो हेवन है वो भी हमें गिफ्ट दे रहा है हमारे मैरिज पे। नानचैंग बोलती है कि चलो पहले बेस में तो वापस जाते हैं। वो ब्लश करके बोल रही होती है। लांजा बोलते है कि मुझे प्यार है जब तुम ऐसे मतलब क्लूलेस बनती है तो। नानचैंग बोलते हैं अगर तुम ऐसा दोबारा बोलोगे तो मैं तुम्हारे साथ फाइट करूंगी। लांजा बोलते हैं कि ठीक है ठीक है मैं नहीं बोलूंगा, चलो वापस चलते हैं शिप में बाकी टेस्टिंग के लिए। वो अपनी शिप में बैठ जाते हैं, वो शिप उड़ रही होती है। तो उसे कोई बोल रहा होता है लांजाओ को कि हमें सच्ची मुच्ची से स्टोर करना पड़ेगा, मतलब सब जीरो टेम्परेचर पे बोस। चलो पहले सिंपल टेस्टिंग तो करते हैं पहले। जैसे कि स्कैनर ने बताया ये जो egg है इसके पास hundred thousand year old spirit beast की की है। ये egg मेरे को लगता है एक एम्परर लेवल Spirit Beast का है। हमें मेरे को लगता है कि पहले लैब में जाना पड़ेगा जब हम मतलब कुछ डिटेल स्कैन करने से पहले। लांजाओ बोलता है कि मेरे को लगता है one in a billion chance है एक सैंपल को फाइंड करने के लिए, हम बड़े ज़्यादा लकी हैं। रोज egg होता है उसमें क्रैक पड़ जाता है। नानचैंग बोलती है क्या ये egg से आ रही है? लांजाओ बोलता है नहीं, अगर ये कंटिन्यू होता रहेगा ये egg हैच और जल्दी एक्टिवेट करो शील्ड को। वो जो egg होता है वो पूरी तरह से हैच हो जाता है, उससे एक हाथ बाहर आता है इंसान का। नानचैंग बोलती है क्या क्या ये हैंड है? तो साइड में जो एक रिसर्चर होता है बोलता है ये तो लाइफ सिग्नेचर है, ऐसा लग रहा है ड्रॉप हो रहा है, ये ten thousand year old spirit level पे गिर गया अब। वैसे एक पूरी तरह से टूट जाता है। वो रिसर्चर बोलता है कि जो लाइफ सिग्नेचर है वो और ज्यादा ड्रॉप हो रहा है, अभी one thousand hundred year old ऐसे मतलब गिरता जा रहा होता है। लांजा बोलता है ये तो वो एक पूरी तरह से शैटर हो जाता है और वहां पे एक बच्चा होता है, वेल इंसानी बच्चा, वो भी egg से। वो बोल रहे थे कैसे पॉसिबल है? लांजा बोल रहा होता है कि ये तो ह्यूमन बेबी है। रिसर्चर बोलता है कि बॉस जो लाइफ सिग्नेचर वो स्टेबलाइज हो गया है, अब ये ह्यूमन बेबी के लेवल का है। लांजा सोच रहा होता है कि हमने क्या फाइंड किया है फ्रीजिंग आइस नॉर्थ पोल पे, एक ह्यूमन चाइल्ड जो कि egg से हैच हो रहा है, ये पॉसिबल कैसे है? लांजा बोलता है कि जल्दी टेस्ट को रन करो दोबारा। तो रिसर्चर बोलता है ठीक है। नानचैंग बोलती है कि डाटा के अकॉर्डिंगली सब कुछ ये बोल रहा है कि ये एक ह्यूमन बेबी है, ये ये शेल को ईट कर रहा है क्या? वेल वो सच्ची में मुच्ची शेल को ईट कर रहा होता है। लांजा सोच रहा होता है क्या ये सच्ची मुच्ची नॉर्मल ह्यूमन बेबी है? तो ये रिसर्च एक्सपीडिशन इन शेल के अलावा हमारे पास कोई भी डाटा नहीं बचा हुआ है। तो वो उन सभी शेल्स को लेके चल पड़ता है। वो जो बच्चा होता है वो उन शेल्स की तरफ देख रहा होता है और वो रो पड़ता है बड़े जोर से। लांजा बोलता है कि ये रो क्यों रहा है all of the sudden? नानचैंग बोलती है कि तुमने इसके फूड को ले गया तो इसीलिए तो रो रहा है। लांजा बोलता है अच्छा ऐसी बात है। वो फिर शेल को फिर से खाने लग पड़ता है और चुप हो जाता है रोना। नानचैंग बोलती है कि देखो ये रो नहीं रहा और पर हम क्या करें, क्या करेंगे हम इसके साथ? लांजा बोलते हैं वेल चलो कुछ और दे देते हैं इसे। फिर वो ऐसे एगशेल्स को दे देता है कुछ उनको और बाकियों को ले जाता है। रिसर्चर बोल रहा था कि ये शेल हमारे पास सिर्फ टेन परसेंट लेफ्ट है बॉस, ये ट्रबलसम हो जाएगा। बहुत टाइम पहले मतलब जो यूनियन थी उन्होंने भी बहुत ज्यादा पेनलाइज किया था फेक रिसर्च प्रोग्राम को जो भी चल रहे थे। हमें हम एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे अगर हम खाली आ जाएंगे तो। लांजा बोलते मैं समझ रहा हूँ कि कितनी ज्यादा खतरनाक सिचुएशन है। नानचैंग ने बाकी शेल जो है वो सेव कर लिए हैं तो हमें वही रखने पड़ेंगे रिसर्च पर्पसेस के लिए। नानचैंग हैरान होती है, वो बोल रही होती है ठीक है। वो बच्चा रो रहा होता है। लांजा बोल रहा तो यही होप कर सकते हैं हम कि हम कुछ यूजफुल फाइंड कर लेंगे उन शेल से, वरना तो बहुत बड़ी खतरनाक सिचुएशन अपीयर हो जाएगी जिसका हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। फिर फिर ऐसे उनकी जो शिप है वो एक planet में लैंड हो जाती है। वो बच्चा रो रहा होता है बहुत जोर जोर से। लांजा और नानचैंग तो सोए होते हैं, तो वो जो शेल्स होते हैं वो ग्लो करने लग पड़ते हैं और एक गोल्डन कलर की स्मोक में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो उड़ के जा रहे होते हैं ऐसे मतलब पूरी शिप में घूम के वो उस बच्चे के पास चल जाते हैं और उसके मुंह में एंटर कर जाते हैं। वो बच्चा फिर शांति से सो जाता है। वो शिप जा रही होती है, फिर वो planet में पहुंच जाते हैं। नानचैंग बोल रही होती है तो बड़ा अच्छी स्लीप थी, वो बच्चा भी नहीं रोया, चल चेक करते हैं उसके ऊपर। नानचैंग बोलते क्या क्या हुआ तुम सभी को, क्या कुछ गलत हुआ है? फिर वो हैरान होती है, बोलते क्या ये क्या हुआ? लांसा बोलते कि जो लास्ट पीस था एगशेल का वो भी वो भी गायब हो गया है। नानचैंग बोलती है कि ये मैं नहीं थी, मैंने नहीं किया कुछ भी। लांसा बोलता है कि पैनिक मत करो, मैं बिलीव करता हूँ तुम्हारे ऊपर, जो सिक्योरिटी कैमराज हैं वो आंसर दे देंगे। फिर हमें बताया जाता है कि जो सर्वेलेंस कैमराज थे उन्होंने आंसर तो शो किया, जो egg था वो ऐसे ही थिन एयर में डिसअपियर हो गया, एक सिंगल मार्क भी उसने पीछे नहीं छोड़ा। लांसा बोलता है कि हमारे पास तो कोई भी एविडेंस नहीं है और, और दूसरे आइडियाज भी नहीं है कुछ। रिसर्चर बोलता है कि अब हम क्या करें बॉस, हमें ऐसे कुछ नहीं होगा, हम ठीक ही होंगे क्योंकि हमें कोई भी सैंपल्स और डिस्कवरी नहीं मिले, पर नेक्स्ट टाइम हमें ज्यादा हार्ड वर्क करना पड़ेगा। पर इस बच्चे के साथ क्या करोगे तुम? नानचैंग बोलती कि मैं इसे बड़ा करूंगी। लांसा बोलता कि तुम एक बच्चे को पाना चाहती शादी से पहले भी, तुम तो एक बहुत बड़ी बेवकूफ नहीं हो। नानचैंग बोलती कि मैंने तुम्हें पहले बोला मेरे को वैसा मत बोलो, ऐसे तो इसके पास मोम नहीं है तो मैं इसकी मोम बनूंगी। नानचैंग बोलते तो इसका क्या मतलब, इस बच्चे को सिर्फ मदर ही नहीं चाहिए, मतलब फादर भी चाहिए है ना, चलो फिर उससे तुम प्रॉपर मदर बन जाओगी। तो सेम वैसा हो जाएगा, मैं एक बोर्डिंग ट्रेन पे चढ़ रहा हूँ, वेल शायद इसने प्रपोज किया है। तो एक रिसर्चर हंसते हुए बोल रहा था वेरी नाइस बॉस। दूसरा बोल रहा था कॉन्ग्रेचुलेशन तुम दोनों के लिए। नानचैंग बोल रही होती है क्या ये तुम मुझे प्रपोज कर रहे हो, ये शादीशुदा नहीं थे। लांसा बोलते मैं माफी मांगता हूँ तुम सभी के लिए, पर अगर हम फ्यूचर में कुछ डिस्कवर करेंगे इस चाइल्ड के बारे में तो मैं तुम सभी का नाम इंक्लूड करूंगा और तुम्हें क्रेडिट्स दूंगा। हाँ वैसे कुछ फर्क नहीं पड़ता ओनर्स और क्रेडिट से, पर बॉस तुम इस बच्चे को रेज कर रहे हो तो तुम इसे नाम क्यों नहीं देते। फिर तीन दिन बाद का सीन दिखा देता हमें, जो सारी टीम थी उसने उस बच्चे को रिसर्च लैब में वो ले गए, पर वो कुछ भी फाइंड आउट नहीं कर पाए उस बच्चे के डीएनए से भी। सभी जो डाटा था वो नॉर्मल था, किसी ने भी फिर ये सिचुएशन नहीं बताई कि मतलब उन्होंने क्या फाइंड किया था एक्सपीडिशन में। उस बच्चे को लीगल आईडी देने के लिए यूनियन में लांजा और नैंगचैन ने शादी कर ली एक मंथ के बाद, और फिर उस बच्चे को उसकी आईडी मिल गई। वेल शादी नहीं की थी शायद इन्होंने। उस बच्चे के फादर का नाम लांजाओ, मदर का नाम नानचैंग और बच्चे का नाम लानजवान यू, वेल लानजवान ही बोलेंगे। फिर ऐसे हमें planet Douluo Douluo union research centre का सीन दिखाया जाता है, टियान डाओ ब्रांच का। वहाँ वो लड़की ऐसे बैठी होती है तो उसके पास एक दूसरी लड़की जाती है, बोलती है नाना तुम ऐसे क्यों जोन्ड आउट हो गई हो, तुम छुप की हो? तो वो लड़की बोलती है अच्छा तुम यहाँ पे हो। वेल वो बड़ी सुंदर लग रही होती है। तो जो रिसर्चर होती है जो साथ में आई होती है लड़की, वो भी हैरान हो जाती है। वो बोलती है कि मैं तुम्हारे साथ इतने ज्यादा टाइम से थी, पर मैं अभी भी तुम्हारे लिए मतलब गिर जा रही हूँ तुम्हारे प्यार में, पर आज बहुत बड़ा दिन है। वो लड़की बोलती है वो दिन मैं उसी के लिए सेव कर रही हूँ, उस लड़के के लिए जिसे मैं लाइक करती हूँ, पर आज क्या होने वाला है? वेल क्या बोल रही है वो रिसर्चर बोलती है कि तुमने रीड नहीं किए लॉज के यूनियन के, छह साल की मॉनिटरी के बाद जो भी अनआइडेंटिफाइड पर्सन होता है, जो कोई भी थ्रेट को कोज नहीं करता है और जो ये कसम खाता है कि वो कुछ नहीं करेंगे, उन्हें टेम्परेरी सिटीजनशिप मिल जाती है और टेन ईयर्स के लिए सेम चीज होती रहेगी तो तुम्हें एक परमानेंट सिटीजनशिप मिल जाएगी। अगर तुम पेपर वर्क आज कर लोगे तो तुम्हें तो तुम्हें टेम्परेरी सिटीजनशिप मिल जाएगी अभी। वो लड़की बोल रही थी टेम्परेरी सिटीजन, वो भी यूनियन की। वो दूसरी लड़की बोलती है इसमें गलत क्या है, ये तुम्हारी मेमोरीज वापस आ गई है। वो लड़की बोलती है मेरे को ब्लरी ब्लरी सी इमेज आती है पर मुझे याद नहीं आता है। तो वो दूसरी बोलती है कि चलो वापस जाते हैं और पहले पेपर वर्क कर लेते हैं। वो नाना बोलते हैं कि ठीक है। फिर हमें मेन planet दिखाई देता है, planet डालुओ का सीन। वहाँ पे ऐसे ही एक कोई बोल रहा होता है टांगली, ऐसे तुम्हारा बिहेवियर हमने छह ईयर से देखा है, तुम सेफ हो और तुम्हें भी हम टेम्परेरी सिटीजनशिप ग्रांट करते हैं। अगर तुम लॉज को ब्रेक नहीं करोगे नेक्स्ट टेन ईयर में तो तुम्हें परमानेंट सिटीजनशिप भी मिल जाएगी। बस सामने लड़की होती है वो ब्लश कर रही होती है उस लड़के को देख के। वो लड़का बोल रहा था thank you. फिर वो जो लड़की होती है जिसने उस लड़के को फाइंड किया होता है वो बोल रही थी कि सब कुछ कंप्लीट हो गया। वो हंसती हंसती बोल रही थी हमने कर लिया, अब तुम हमेशा के लिए मेरे हो गए, अब मैं सभी को दिखा सकती हूँ लोगों को कि मैं किस तरह के लिए कैपेबल हूँ। सो गाइस चैप्टर नंबर वन यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, ये सीरीज पसंद आई है तो लाइक करो, वेल मुझे पसंद है, वेल मैंने काफ़ी पढ़ी है। हाँ तो अब सब्सक्राइब भी कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।